Hello everyone, welcome to SkillBuzz. आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि एक्सेल फाइनेंशियल फंक्शंस को यूज़ करके हम EMI calculator कैसे बना सकते हैं। ये EMI calculator आपने बहुत सारे बैंक की वेबसाइट्स पे भी देखा होगा, अगर आपने नहीं देखा तो let me show you. तो ये EMI calculator कुछ इस तरीके का दिखता है। यहाँ पर आपको लोन अमाउंट फिल करना होता है, यहाँ पे टेन्योर फिल करना होता है, यहाँ इंटरेस्ट रेट फिल करना होता है एंड ये आपको EMI बता देता है। Let's suppose मैं यहाँ पर फाइव लाख कर दूँ और यहाँ पर मैं मंथ्स में 24 मंथ्स कर दूं और यहाँ इंटरेस्ट रेट 8.85 ही रहने दूं, तो यहाँ पर इसने मुझे EMI निकाल के दे दिया है। हम ऐसा ही फाइनेंशियल फंक्शंस को यूज करके अपने एक्सेल में बनाएंगे। तो चलिए सीखते हैं ये कैसे बनाएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले please subscribe our channel and press the bell icon ताकि आपके कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिस ना हो। आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो which is SkillBuzz underscore official. यहाँ पर हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो नोट पोस्ट करते रहते हैं, तो आप हमारे साथ यहाँ पर भी कनेक्ट हो सकते हो। So let's start the video. अगर आप मेरे साथ साथ इसको प्रैक्टिस करना चाहते हो तो आप वीडियो के इंट्रो से EMI calculator नाम की वर्कबुक को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए इसको पहले टेस्ट करते हैं। तो एक्सिस बैंक में लिमिट थी होम लोन की कि वन लाख से फाइव करोड़ का ही आप होम लोन ले सकते हो। तो यहाँ पर मैंने भी लिमिट सेट कर रखी है, तो चलिए ट्राई करते हैं। तो यहाँ लेट सपोज मैं सिक्स करोड़ कर दूँ, तो जैसे ही मैं सिक्स करोड़ करूंगी यहाँ पर एक्सेल जो है वो मुझे इन्फॉर्मेशन देगा that you can only choose an amount between one lakh to five crore, kindly select a correct value. तो यहाँ पर हम लोग नहीं चूज कर सकते, बट अगर मैं फाइव करोड़ चूज करूं तो देखते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने फाइव करोड़ फिल किया मुझे मंथली EMI निकल कर आ गई है। यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर टेन्योर चेंज करूंगी मेरा टेन्योर के अकॉर्डिंग EMI निकल आएगा। यहाँ पर अगर मैं इंटरेस्ट रेट चेंज करूंगी तो मेरा इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग निकल आएगा। मतलब मैं यहाँ पर चेंजेस करती रहूंगी और मेरी यहाँ पर मंथली EMI निकल के आती रहेगी। अब ये जो मंथ है या फिर इंटरेस्ट पेड है या प्रिंसिपल पेड है वो हम बाद में देखेंगे, बट इनको स्टार्ट करने से पहले do remember कि आपको थोड़ी सी एक्सेल की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, अदरवाइज आप नहीं समझ पाओगे चीज़ें कैसे काम कर रही है। तो अब हम स्क्रैच से सीखेंगे कि हम इसको कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक कॉलम में होम लोन लिख लीजिए, यहाँ पर आपने एक सेल में वैल्यू लिख ली। अगर आप वैल्यू को अभी के लिए छोड़ना चाहते हो आप छोड़ सकते हो। यहाँ पर मैंने ईयर लिख लिया, मतलब टेन्योर का एक रो बना लिया, एक सेल बना लिया। यहाँ पर मैंने इंटरेस्ट रेट लिखा, इसके बाद यहाँ पर मैंने मंथ लिखा। अभी के लिए आप इसको छोड़ सकते हो, अभी हमने सिर्फ यहाँ पर एक तीन वैल्यूज लिखी है। इसके बाद हमने यहाँ पर लिखा है मंथली EMI। अभी मंथली EMI कैसे निकलता है, इसका जो फॉर्मूला है that is PMT. PMT क्या है, यहाँ से हम लोग मंथली EMI निकाल सकते हैं अपने लोन की according to our years and according to our interest rate. तो ये फॉर्मूला काम कैसे करता है, तो यहाँ पर हमने माइनस क्यों लगाया है, लेट सपोज यहाँ मैं माइनस ना लगाऊं तो क्या फर्क पड़ेगा।
तो जैसे ही मैंने यहाँ एंटर किया, यहाँ पर जो है नेगेटिव में आ गया। फाइनेंस में क्या होता है, फाइनेंशियल लैंग्वेज में नेगेटिव का मतलब होता है आउटफ्लो, मतलब आउटगोइंग इनकम्स। तो जो मेरी नेगेटिव इनकम्स होती है that are considered as outgoing flows, and जो मेरी पॉजिटिव इनकम्स होती है that is considered as an incoming flow. तो इस वजह से ये जो है नेगेटिव आया है। तो यहाँ पर हम यहाँ पर इसमें नेगेटिव लगा देते हैं ताकि ये जो है मुझे पॉजिटिव वैल्यू दे। जो PMT का फॉर्मूला है, अगर इसको हम थोड़ा डिटेल में स्टडी करें, सो let's see, यहाँ पर हम लिख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर हम लोग PMT का फॉर्मूला लगाते हैं। सो PMT ब्रैकेट ओपन, तो जो सबसे पहले हमारा आता है वो है रेट। तो रेट मेरा कितना है, this is my rate, but because ये मंथली EMI है और जो ये इंटरेस्ट रेट है ये ईयर के अकॉर्डिंग है, तो हमें इसे 12 से डिवाइड करना पड़ेगा। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि 8% नहीं लिखा तो आपको 12 के साथ साथ 100 से भी डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे 1200 से डिवाइड कर देंगे। एनपीआर लिख रहे हो तो यहाँ पर आपको 12 से मल्टीप्लाई करना इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद यहाँ पर है हमारी प्रेजेंट वैल्यू, तो मेरी होम लोन की वैल्यू जो भी है हम यहाँ फिल कर देंगे। इसके बाद जो एफवी है और जो टाइप है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये कंपल्सरी नहीं है फिल करना, तो हम इसको क्लोज करके यहाँ पे एंटर कर देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो है मेरी सेम वैल्यू आ गई है। तो यहाँ मैंने मंथली EMI में एग्जैक्ट सेम फॉर्मूला लगाया था। अगर आप यहाँ देखो तो यहाँ नेगेटिव वैल्यू आई है, मैंने आपको बताया कि नेगेटिव वैल्यू क्यों आती है। तो यहाँ से मेरी मंथली EMI निकल आई है। अब मंथली EMI के एक बार फॉर्मूले को दोबारा से थोड़ा स्टडी कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर H thirteen by twelve hundred किया। Let's suppose यहाँ पर 8% के फॉर्म में लिखा तो हम 100 से डिवाइड नहीं करते, बट because यहाँ सिर्फ 8 लिखा है तो हमने उसे 100 से डिवाइड किया ताकि वो परसेंटेज फॉर्म में आ सके। इसके बाद यहाँ पे एच थर्टीन बाई ट्वेल्व क्यों किया, because interest rate जो हमारा होता है वो मंथली नहीं होता, वो ईयरली होता है। इस वजह से हमने यहाँ पर बाई ट्वेल्व किया because PMT is monthly EMI, तो हमें इंटरेस्ट रेट मंथ के अकॉर्डिंग निकालना होगा। इसके बाद हमने कॉमा लगा के लिखा एनपीईआर। एनपीईआर होता है हम, हम 10 ईयर्स तक देते रहेंगे अपना EMI, और 10 ईयर में अगर हम हर मंथ देंगे तो that means 120 हमारे स्लैब्स रहेंगे, मतलब हम 120 बार EMI भरेंगे। इसके बाद इसलिए हमने इसे 12 से मल्टीप्लाई किया because ये मंथली EMI हम निकाल रहे हैं। इसके बाद कॉमा लगा के हमने यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू लिखी है अपने होम लोन की और हमने यहाँ से इसको एंटर कर दिया। तो यहाँ से हमारी मंथली EMI निकल के आ गई है। Let's suppose यहाँ पर आपको मंथली EMI की जगह ईयरली EMI निकालनी थी, तो यहाँ पर आप इसके अकॉर्डिंग कर सकते हो। इस टेबल में ईयरली में आर परसेंट ही लिखोगे, जैसे कि अभी अभी मैंने क्या किया था, मैंने निकाला था मंथली तो मैंने आर बाई ट्वेल्व किया था और ईयर्स को इंटू ट्वेल्व किया था। अगर आपको ईयरली निकालना है तो आप यहाँ से इंटरेस्ट रेट को आर परसेंट कर सकते हो, ईयर्स को नॉर्मल ईयर्स रखोगे, आपको उसको किसी से भी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। सेमी ईयरली मतलब आप साल में दो बार EMI दे रहे हो, मतलब आप साल में दो किश्त दे रहे हो, तो यहाँ पर आप उसके अकॉर्डिंग करोगे, because EMI is for monthly EMI जो आप पे करते हो, तो उसको हम EMI के थ्रू मतलब मंथली के इसके हेड के अंदर ही करेंगे। अगर आप ईयरली कर रहे हो तो आप यहाँ ये कर सकते हो, अगर आप सेमी ईयरली कर रहे हो तो आप ये फॉर्मूले में आर बाई टू करोगे एंड एनपीआर में इंटू टू करोगे, जितने भी ईयर्स आपको दे रखे होंगे। याद रखिएगा कि इंटू टू क्यों होता है, क्योंकि हम दो किश्त एक साल में भरेंगे, तो आपको उस अकॉर्डिंग करना है। इसके बाद यहाँ बाई मंथली के अकॉर्डिंग आप ऐसे कर सकते हो, क्वार्टरली में ऐसे कर सकते हो, semi monthly, bi weekly and weekly. तो आप इनको स्टडी कर सकते हो कि आप कैसे कैसे एडिटिंग्स कर सकते हो। Because अभी हम EMI निकाल रहे हैं तो हमने यहाँ पर मंथली EMI में इसलिए 12 से डिवाइड एंड 12 से मल्टीप्लाई किया है। इसके बाद यहाँ पे interest paid and principal paid का क्या मतलब है कि जब हम मंथली EMI दे रहे हैं तो उसमें कुछ इंटरेस्ट हम दे रहे हैं और कुछ प्रिंसिपल हम दे रहे हैं, तो वो हम कैसे निकालेंगे, तो उसको हम कैसे निकालते हैं। अगर हम इंटरेस्ट पेड का फॉर्मूला देखें, इंटरेस्ट पेड सबसे पहले तो निकलता है IPMT के फॉर्मूले से। तो IPMT के फॉर्मूले में हमारे पास क्या क्या आर्ग्यूमेंट्स है। पहला है रेट, तो हमारा रेट जो है हम वो लिखेंगे। यहाँ पर भी हम लोग एट बाई ट्वेल्व हंड्रेड करेंगे, हंड्रेड because यहाँ परसेंटेज नहीं लिखा एंड ट्वेल्व because हम यहाँ मंथ के अकॉर्डिंग निकाल रहे हैं। यहाँ ये जो पर है, पर का क्या मतलब है कि month one, month two, month three, month four, month five, ये कब तक चलेगा, ये वन ट्वेंटी तक चलेगा, because मेरे कितने इंटरेस्ट जाने, मेरे एक सौ बीस इंटरेस्ट जाने हैं, मतलब मेरी एक सौ बीस किश्त जानी है। तो यहाँ ये जो पर है आप उसको निकाल सकते हो कि आपका मंथ वन में कितना गया इंटरेस्ट, मंथ टू में कितना गया, मंथ थ्री में कितना गया। Now NPER is same, tenure को आपको मतलब अगर टेन्योर ईयर्स में है तो आपको उसको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना होगा। PV is my present value and FV और टाइप जो है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट मतलब वो नेसेसरी नहीं है। ये जो चार आर्ग्यूमेंट्स है ये नेसेसरी आर्ग्यूमेंट्स है, बट ये जो दो बचे हुए आर्ग्यूमेंट्स है ये नेसेसरी नहीं है, तो जरूरी नहीं है इनको फिल करना। चलो अब शुरू करते हैं। यहाँ से हम इसको ट्वेल्व हंड्रेड से डिवाइड करेंगे पर, तो पर में हम इसको करेंगे एंड एनपीईआर में हम करेंगे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व से एंड इसके बाद हम प्रेजेंट वैल्यू फिल करेंगे एंड ब्रैकेट क्लोज। तो अगर आपको इसको पॉजिटिव में बनाना है तो आप यहाँ पे IPMT के पास नेगेटिव साइन लगा दो, तो ये जो वैल्यू है ये पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगी। अगर आप बाहर नहीं लगाना चाहते तो आप यहाँ एच नाइन के पास भी लगा सकते हो, प्रेजेंट वैल्यू के पास भी, तो यहाँ से भी ये पॉजिटिव हो जाएगी। तो आप दोनों जगह लगा सकते हो। तो यहाँ पे आपका इंटरेस्ट जो है वो निकल गया। तो यहाँ से मेरी IPMT निकल गई है। तो हमारी IPMT एकदम सिमिलर है, बट अब एक डिफरेंस देखेंगे हम। मान लीजिए कितने किश्त मेरे जाएंगे, मेरे टोटल किश्त जाएंगे वन ट्वेंटी, बट अगर मैं यहाँ मंथ के अकॉर्डिंग निकालूं तो क्या मेरा वन ट्वेंटी वन मंथ हो सकता है? अगर मैं यहाँ वन ट्वेंटी वन मंथ लिखती हूँ तो मेरा यहाँ पर एरर आ जाएगा।
तो यहाँ मैंने फॉर्मूला लगा रखा है if formula, तो अभी हम इसे भी स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर मेरा एरर आ जाता है because one twenty one twenty one month हो ही नहीं सकता है, because मेरी टोटल जो किश्त जानी है, टोटल जो मेरे इंटरेस्ट ई एम आई जानी है वो सिर्फ और सिर्फ वन ट्वेंटी मंथ तक जाएगी। उसके बाद जो मेरा लोन है वो ख़त्म हो जाएगा, मेरा लोन कंप्लीट हो जाएगा, तो यहाँ पर एरर आ जाएगा। अब अगर हम यहाँ पर इसे 120 कर दें तो मेरी वैल्यू वापस से आ गई है और यहाँ पर भी मेरी वैल्यू आ गई है। अब यहाँ पर जब मैंने 121 किया था तो यहाँ पर जो है एरर आया because यहाँ पर मैंने कोई भी if formula नहीं लगा रखा है। यहाँ पर ऑन द अदर हैंड मैंने फॉर्मूला लगा रखा है, इस वजह से यहाँ पर स्पेशली एरर लिखा आया है, तो हम वो भी स्टडी करेंगे। इसके बाद प्रिंसिपल पेड क्या होता है, जो इंटरेस्ट पेड होता है वो होता है मेरी मंथली ईएमआई में से मेरा कितना इंटरेस्ट जा रहा है एंड प्रिंसिपल कितना जा रहा है वो हम निकालते हैं प्रिंसिपल पेड से। तो उसके लिए जो हमारा फॉर्मूला होता है वो PPMT होता है। यहाँ पर एग्जैक्ट सेम होता है रेट पर एनपीआर एंड पीवी। तो रेट क्या है मेरा 8, 8 को हम डिवाइड करेंगे 1200 से। इसके बाद है मेरा पर, इसके बाद है मेरा एनपीआर, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 12 से एंड इसके बाद मेरी है पीवी। तो जैसे ही मैंने एंटर किया मेरी वैल्यू आ गई है। अब अगर इसको पॉजिटिव करना है तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर जाके आपको बस नेगेटिव का साइन लगा देना है एंड आपकी यहाँ पर वैल्यू जो है वो पॉजिटिव हो गई है। यहाँ पर मैंने कैसे किया हुआ है कि आपकी जो मंथ है वो 120 ही रहे, क्योंकि आपके ईयर जो है वो 10 है, तो 10 इंटू ट्वेल्व शुड बी 120। तो 120 फर्स्ट EMI आपकी कोई जाएगी ही नहीं, इसलिए यहाँ पर जो है वो एरर आ गया है। ऑन द अदर हैंड आपका जो मंथली ईएमआई वाला सेल है वो कनेक्ट ही नहीं है मंथ से, वो सिर्फ इन तीनों से कनेक्ट है। मैंने मंथ वाला पर्टिकुलर कॉलम डाला ही इसलिए है ताकि मैं आपको interest paid and principal paid भी बता पाऊँ। तो हम देख लेते हैं हमने यहाँ पे क्या फॉर्मूला यूज किया है। तो यहाँ पर हमने इफ का फॉर्मूला यूज किया है इफ। यहाँ पर पहले हमें कॉमा से पहले लॉजिकल टेस्ट देना होता है। तो लॉजिकल टेस्ट क्या है कि एच इलेवन में जो वैल्यू है मेरी, जो ईयर्स में है, उसको अगर हम 12 से मल्टीप्लाई करें तो वो मंथ्स में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर ये वैल्यू बड़ी होती है या इक्वल होती है एच फिफ्टीन से, जो कि मेरी मंथ वाली वैल्यू है, तो हमें क्या करना है, हमें IPMT निकाल के देना है। तो जो इफ में नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट होता है लॉजिकल टेस्ट देने के बाद, कॉमा लगाने के बाद, वो होता है वैल्यू इफ ट्रू. अगर ये वैल्यू जो लॉजिकल टेस्ट आपने दिया है अगर ये ट्रू हो जाता है तो हमें क्या करना होगा। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर IPMT को यहाँ पर नेस्ट कर दिया। तो मैंने एक फॉर्मूले के अंदर दूसरे फॉर्मूले को नेस्ट किया है। तो यहाँ मैंने पहले ब्रैकेट लगाया बिकॉज हम दूसरा फॉर्मूला शुरू कर रहे हैं। इसके बाद मैंने नेगेटिव लगाया, मैंने नेगेटिव इसलिए लगाया बिकॉज IPMT नेगेटिव में आएगा, ये बिकॉज एक आउटफ्लो है। इसके बाद IPMT लगाने के बाद मैंने ब्रैकेट लगाया और IPMT का पूरा फॉर्मूला लिखा एंड ब्रैकेट क्लोज, एंड यहाँ पे मैंने IPMT का भी ब्रैकेट क्लोज कर दिया। इसके बाद मैंने कॉमा लगाया। जो इफ की नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट होती है वो होती है अगर जो आपने ये लॉजिकल टेस्ट दिया है वो फॉल्स होता है तो हमें क्या करना है, तो अगर ये फॉल्स होता है तो आपको यहाँ पर एरर शो करना है। इस वजह से ये यहाँ पर एरर शो कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो अगर ये 120 है तो 120 है तो ये 10 इंटू ट्वेल्व that is 120, तो 120 इक्वल टू 120 हो रहा है। तो इसने यहाँ पर interest paid and principal paid निकाल के दे दिया है। बट इन केस यहाँ पर 122 हो जाए तो जैसे ही 122 होगा मेरी जो लॉजिकल टेस्ट है वो फॉल्स हो जाएगा एंड जैसे ही वो फॉल्स होगा यहाँ पर एरर शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने डेटा वैलिडेशन भी लगा रखा है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था मैंने यहाँ डेटा वैलिडेशन लगा रखा है। तो जैसे ही मैंने 6 करोड़ लिखा यहाँ पर एक मुझे एक्सेल ने इंफॉर्मेशन दी है कि आप यही वैल्यूज चूज कर सकते हो। तो आप डेटा वैलिडेशन को डेटा टैब में जाके यहाँ पर डेटा टूल्स में जाके यहाँ डेटा वैलिडेशन है जहाँ पर आप सेल में फिट कर सकते हो कि आप क्या चाहते हो। तो मैं यहाँ पे होल नंबर अलाउ कर रही हूँ which is should be between 1 lakh to 5 crore. तो मैंने यहाँ पर ये सेट कर रखा है, इस वजह से ये यहाँ पर सिर्फ 1 लाख से लेके 5 करोड़ तक की ही वैल्यू लेगा। तो आप ऐसे EMI calculator बना सकते हो एंड आप काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हो। तो प्रैक्टिस करिए इस EMI calculator को एंड सी कि आप क्या एक्सपेरिमेंट करते हो। एंड I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया कि मैंने आपको कैसे EMI calculator बनाना सिखाया है। इसको प्रैक्टिस करिए एंड EMI calculator बनाना सीखिए। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है एंड आपको कुछ सीखने को मिला है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। And thank you for watching the video.